Hello everyone, नमस्ते, welcome back to Gharonda family vlogs. मेरा नाम है kiran. आज के व्लॉग में मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ मेरा डिनर रूटीन और किस तरह से मैं डिनर बनाने के साथ साथ प्री प्रेप वगैरह करके रख लेती हूँ ताकि अगले दिन की जो बिज़ी मॉर्निंग है वो ईज़िली हो, स्मूथ हो, सारा कुकिंग का जो काम हो वो बहुत आसानी से हो जाए। और आज का व्लॉग शुरू हो रहा है शाम के साढ़े सात बजे से। तो दिन में ना मैं pihu को जब स्कूल से लाने के लिए गई थी तो लहसुन और प्याज ख़त्म हो रहे थे, तो थोड़ा सा मैं मार्केट चली गई थी और लहसुन और प्याज ले लिया था। तो वो इसी तरह से अभी पॉलीथीन में रखा हुआ था, तो उसको सबसे पहले मैंने यहाँ पर बास्केट में लगा दिया है। जो पुराना प्याज था वो बाहर निकाल लिया और फ्रेश वाला सारा इस तरह से बास्केट में लगा दिया। इस तरह से बास्केट में स्टोर करने से लहसुन प्याज ख़राब नहीं होते हैं क्योंकि प्रॉपर वेंटिलेशन होती है अंदर। और कैबिनेट में मैं जहाँ रखती हूँ ना वहाँ पे रख दिया है। और अब डिनर बनाने के लिए जो भी चीज़ें मुझे चाहिए वो मैंने स्लैब पर निकाल लिया है। तो मैं लौकी वाली चने की दाल बना रही हूँ। तो लौकी को ना मैंने छील लिया है, मीडियम साइज़ की लौकी है, और धोकर थोड़ा सा बड़े-बड़े टुकड़ों में, चंक्स में कट कर लिया है। साथ ही साथ मैं यहाँ पे एक प्याज रफली चॉप कर लिया, एक बारीक हरी मिर्ची मैंने कट कर ली है और टमाटर रफली चॉप कर लिया है। साथ ही साथ मैंने ना थोड़ी देर पहले लहसुन को थोड़ा सा पानी में सोख होने के लिए रखा था। इससे ना लहसुन पील करने में बहुत आसानी होती है, फटाफट जल्दी से पील हो जाते हैं, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता। तो तीन चार मैंने लहसुन की कलियाँ ली है और इसको ना दरदरा मैंने इस तरह से कूट कर रेडी कर लिया है। तो चलिए रेसिपी मैंने यहाँ पे शुरू कर दी है। तो प्रेशर कुकर में कुक करूँगी। तो सरसों का तेल लिया, तेल गर्म होने पे एक तेज़ पत्ता और जीरा डाला है। जीरा क्रैकल होने पे रफली कटा प्याज डाल लिया और हरी मिर्ची भी मैंने साथ में ही ऐड कर ली है। तो प्याज को हल्का गुलाबी होने तक भुनेंगे। उसके बाद मैंने गार्लिक जो क्रश करके रखा था वो भी ऐड कर लिया। सारी चीज़ों को अच्छे से भून लेंगे। उसके बाद जो लौकी कट करके रखा था ना वो ऐड कर लिया। थोड़ा सा हल्दी का पाउडर ऐड किया है। सारी चीज़ों को मिक्स करेंगे अच्छे से, एकदम सिम फ्लेम पर मैं हमेशा खाना बनाती हूँ तो अच्छे से भुनेंगे। उसके बाद टमाटर ऐड कर लिया है। टमाटर ऐड करके भी अच्छे से मिक्स कर देंगे। इस रेसिपी में ना बहुत ज़्यादा मसाले नहीं पड़ते हैं और बहुत अच्छी रेसिपी बनती है, ट्राई ज़रूर करना। दूसरी तरफ ना साथ ही साथ मैंने धनिया की पत्तियों को कट करके रख लिया है। तो देखिए यहाँ पे सारी चीज़ें जो है वो अच्छे से ऑलमोस्ट भुन गई हैं। और चने की दाल को खाना बनाने से एक घंटा पहले मैंने सोक करके रख लिया था पानी में, तो पानी सारा मैं यहाँ पे ड्रेन कर लूँगी।
और इससे ना चने की जो दाल है वो थोड़ी सॉफ्ट हो जाती है और जल्दी कुक हो जाती है। ऐसे भी हम प्रेशर कुक करने वाले हैं। तो सारी चीज़ें अच्छे से भून गई थी। उसके बाद मैंने चने की दाल जो है वो अच्छे से पानी हटाकर ऐड कर लिया है। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे, थोड़ी देर के लिए ना भुनेंगे। दाल जब आप इस तरह से थोड़ी देर के लिए भून के बनाते हो ना तो इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। तो यहाँ पर दाल वगैरह अच्छे से भुन गया। उसके बाद मैंने ना एक चम्मच भर के गरम मसाला पाउडर ऐड किया है और धनिया की जो पत्तियाँ मैंने कट की थी वो ऐड कर ली। अगर आपको ऊपर से गार्निश करके खाना पसंद है तो आप उस तरह से डाल सकते हैं। मेरे हस्बैंड को पसंद नहीं आता तो मैं इस तरह से पहले ही मिक्स कर देती हूँ। और सफिशिएंट यहाँ पर पानी मैंने ऐड कर लिया है जिस तरह से मुझे दाल की कंसिस्टेंसी चाहिए और सॉल्ट टू टेस्ट। और बस सारी चीज़ों को यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर देंगे और प्रेशर कुकर का लिड लगाकर लो टू मीडियम फ्लेम पे पाँच से छः सीटी आने तक, आपकी दाल पे डिपेंड करता है कि वो कितनी जल्दी पक जाता है। तो ये वाली जो चने की दाल है ये पाँच से छः सीटी लेती है लो टू मीडियम फ्लेम पर। तो लगा के मैं सिम फ्लेम पर रख दूँगी। अब मैं चावल बनाने के लिए यहाँ पर पानी ले रही हूँ। जब तक दाल कुक होगी तब तक राइस भी बनकर रेडी हो जाएंगे। और मैं सिंपल से जो वाइट राइस होते हैं ना, बॉयल्ड करके जो बनाए जाते हैं, बस वही बनाने वाली हूँ। ये वाली दाल के साथ बहुत अच्छे लगते हैं वाइट राइस। तो एक बर्तन में मैं यहाँ पे चावल निकाल रही हूँ और राइस ना मैं हमेशा नाप कर बनाती हूँ। जितने भी फैमिली मेम्बर्स हैं उनके अकॉर्डिंग अगर आप हमेशा नाप के बनाएंगे ना तो इससे राइस जो है वो कभी भी ज़्यादा नहीं बनेंगे। और एक मेज़रमेंट के लिए मैंने रखा हुआ है, उसी से मैं हमेशा नापती हूँ। तो राइस मैंने यहाँ पे अच्छे से वॉश कर लिया है, हमेशा धोकर ही बनाना चाहिए। तो राइस बनाने के लिए जो पानी बॉयल होने के लिए रखा था वो हल्का सा गर्म हो गया है। तो यहाँ पे जो राइस मैंने वॉश करके रखे थे ना वो मैंने ऐड कर दिए और एक बार मैं इसको अच्छे से चम्मच की हेल्प से मिक्स कर दूंगी और इसको उबलने देंगे जब तक राइस सॉफ्ट ना हो जाए। दूसरी तरफ मैं अभी प्री प्रेप करके रखूँगी नेक्स्ट मॉर्निंग के लिए, जो भी मुझे हस्बैंड को लंच बॉक्स में सब्ज़ी वगैरह बना के देनी है ना उसके लिए। तो अगले मॉर्निंग मैं स्प्रिंग अनियंस की सब्ज़ी बनाकर हस्बैंड को देने वाली हूँ। तो अच्छे से ना वॉश किए हुए स्प्रिंग अनियंस हैं ये सूख गए थे। उसके बाद मैं इसको कट करके छोटे-छोटे टुकड़ों में इस तरह से स्टील का मेरे पास एक डब्बा है, इसमें मैं स्टोर करके फ्रिज में रख दूँगी। साथ ही साथ मैं राइस भी चेक कर रही हूँ ताकि नीचे तले से लग ना जाए।
10 से 12 मिनट का टाइम लगता है इस तरह से राइस बनने में। और मैं क्या करती हूँ ना, जो छोटा वाला बर्नर है गैस का, उस पर बिठाती हूँ। तो परफेक्ट 10 से 12 मिनट के अंदर फुल फ्लेम पर या मीडियम टू फुल फ्लेम पर राइस जो है वो बनकर रेडी हो जाते हैं। दूसरी तरफ देखिए, यहाँ पर सारी जो सब्जी है वो मैंने कट कर ली है। इस तरह से छोटे-छोटे टुकड़ों में कट करके रखा है। इसकी रेसिपी मैंने ऑलरेडी मेरे चैनल पर शेयर की हुई है, अगर आपने चेक नहीं किया है तो ऊपर आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा। तो साथ-साथ में प्रेशर कुकर में भी विसल आ रहा है, दाल जो है वो कुक हो रही है और साथ-साथ में मैं यहाँ पे राइस अभी चेक कर रही हूँ कि हुए हैं कि नहीं। तो राइस परफेक्टली बॉयल हो गए हैं। अब इसका पानी जो है वो मुझे स्ट्रेन करना है। तो इस तरह से ना मैं हैंड ग्लव्स जो है वो यूज़ करती हूँ, बहुत ही आसानी होती है राइस का पानी स्ट्रेन करने में। कपड़ा वगैरह यूज़ करने पे ना कभी कभार डर होता है, कपड़ा थोड़ा सा भी इधर उधर होगा तो हाथ जलने का, बट अगर इस तरह से आप ग्लव्स यूज़ करेंगे ना तो ये वाली प्रॉब्लम आपको कभी नहीं होगी। और राइस जब कुक हो जाता है ना तो मैं क्या करती हूँ, ये वाली टिप मैंने मेरी मम्मी से सीखी है कि थोड़ी देर के लिए ना ढक्कन को हटा दो, तो इससे ना राइस जो है ना वो खिले खिले बनते हैं। उसके बाद फिर आप ढककर रख दीजिए। तो ग्लव्स वगैरह मैंने उसकी जगह पे रख दिया है। कुकिंग के साथ साथ ना आप क्लीनिंग करते रहो या जो भी चीज़ें आप कहीं से निकालते हो उसको साथ ही साथ आप रखते जाएं, तो इस तरह से ना बाद में बहुत ज़्यादा ऑर्गेनाइजिंग करने का झंझट नहीं रहता। कुकिंग के साथ साथ हल्की हल्की क्लीनिंग भी होती रहती है और ऑर्गेनाइजिंग भी हो जाती है। तो किचन जो है इस तरह से नीट एंड क्लीन रहता है। तो लहसुन जो मैंने सोक करके रखे थे ना ढेर सारे, थोड़े से तो मैंने दाल में यूज़ कर लिए और यहाँ पे बाकी के जो लहसुन है वो मैं पील करके इस तरह से ग्लास का एक जार है इसमें मैं स्टोर करके रखती हूँ। अगली बार जब भी मुझे खाना बनाना होता है तो उस टाइम पे लहसुन वगैरह पील करने का झंझट नहीं रहता है। और इस तरह से आप भर के इस जार में लहसुन स्टोर करके रख सकते हैं। आराम से एक हफ़्ता तक आपको लहसुन छिलने की झंझट नहीं रहेगी। और कुकिंग के टाइम पर ना जो भी कटिंग चॉपिंग आप करते हैं तो इस तरह की प्लेट आप यूज़ करें, उसी में सारा छिलका वगैरह स्टोर करें। इससे आपको बहुत ज़्यादा क्लीनिंग का झंझट नहीं रहेगा। बाद में एक जगह सारे छिलके वगैरह इकट्ठे रहेंगे, वो आप एक साथ हटा दें। और यहाँ पर मैंने प्रेशर कुकर का लिड ओपन किया है। देखिए कितनी अच्छी दाल जो है वो परफेक्ट कंसिस्टेंसी के साथ बन के रेडी है और टेस्ट भी बहुत अच्छा आया था। आप चाहें तो ऊपर से एक चम्मच घी ऐड कर सकते हैं लिड हटाने के बाद, इससे ना दाल का टेस्ट और ज़्यादा इन्हेंस हो जाएगा। और अब ना फ्रेंड्स मैं यहाँ पे सैलेड कट कर रही हूँ। तो कुकम्बर मैंने नॉर्मल रूम टेम्परेचर पर ही बाहर रखा हुआ था। आजकल फ्रिज का ठंडा हम लोग नहीं खाते हैं, अवॉइड करते हैं, खांसी वगैरह होने का डर रहता है। तो पहले मैं कुकम्बर को अच्छे से पील कर लूँगी, अच्छे से वॉश किए हुए कुकम्बर हैं। और अभी साथ ही साथ मैं आप लोगों के साथ मेरा नया सैलेड कटर भी शेयर करूँगी जो कि मैंने अमेज़ोन से ख़रीदा है। तो देखिए यहाँ पे खीरा मैंने छील लिया है और साथ ही साथ छिलका वगैरह डस्टबिन में फेंक दूँगी। अभी बताया था ना, कुकिंग के साथ साथ क्लीनिंग भी करते रहिए तो इससे इजी रहता है। मोस्टली मैं ट्राई करती हूँ कि इस चीज़ को फॉलो करूँ। और ये है वो सैलेड कटर जो कि मैंने अमेज़ोन से ख़रीदा है, जो कि मैं अभी आपको बता रही थी। रितु ब्रांड का है, यहाँ पे इसका ब्रांड नेम मेंशन है। इतना बढ़िया सैलेड कटर है ना ये। डेली यूज़ में अगर आप सैलेड यूज़ करते हैं या फिर गेस्ट वगैरह आ रहे हैं और आपको एकदम पतले पतले स्लाइसेस सैलेड का कट करके गेस्ट के सामने प्रेजेंट करना है, तो इससे अच्छा सैलेड कटर हो ही नहीं सकता है। काफ़ी दिनों से मैं यूज़ कर रही हूँ, कोई भी जंग वगैरह लगने का इशू आज तक नहीं हुआ है। आप इसको धोकर पोंछ कर अच्छे से रखिए, कभी भी ख़राब नहीं होगा। और कहीं से एजेस वगैरह नहीं है कि हाथ वगैरह कटने का डर रहेगा, बच्चे वगैरह भी यूज़ कर सकते हैं। और देखिए कितने थिन थिन पतले पतले स्लाइसेस कट किए हैं। अगर आपको एकदम गोल गोल स्लाइसेस चाहिए ना, तो जो भी चीज़ आप कट कर रहे हैं उसको एकदम स्ट्रेट पोजीशन में रखिए। अगर थोड़े से लंबे लंबे स्लाइसेस चाहिए तो थोड़ा सा ना जो भी चीज़ आप कट कर रहे हैं उसको थोड़ा सा टेढ़ा करके पोजीशन में आप स्लाइस करिए, इस तरह से लंबे लंबे स्लाइसेस निकलेंगे। और ट्राई ज़रूर करना, बहुत अच्छा सैलेड कटर है ये। और अब टाइम आ गया है डिनर सर्व करने का। तो यहाँ पे हमारी सिंपल सी डिनर की थाली है, जिसमें है बॉयल्ड एकदम खिले खिले बने हुए वाइट राइस, लौकी वाली चने की दाल जिसमें मैंने थोड़ा सा ऊपर से घी डाला है, और पतले पतले स्लाइसेस में कटे हुए यहाँ पे कुकम्बर और ये घर का बना हुआ आम का अचार। तो एकदम सिंपल सा हमारा हेल्दी डिनर रूटीन। और जब मैं किचन के इतने सारे काम कर रही थी, रात का डिनर बना रही थी, अगले दिन के लिए प्री प्रेप करके रख रही थी, इसी बीच हस्बैंड भी आ गए थे ऑफिस से टाइमली, तो मैंने चाय भी बनाई थी मेरे और हस्बैंड के लिए, और pihu भी हमारे साथ चाय बिस्किट खाती है, तो वो सारा कुछ मैंने शूट नहीं किया था। और साथ साथ में मैं pihu की स्टडीज़ भी देख रही थी। तो यही हमारा इवनिंग से नाइट तक का रूटीन डेली का रहता है। और अभी हम लोग खाना खाने के साथ साथ टीवी देख रहे हैं, कुछ डॉक्यूमेंट्री देख रहे थे कोंकण रेलवेज़ पे। और pihu के साथ जब भी हम टीवी देखते हैं ना, तो या तो कोई डॉक्यूमेंट्री देखते हैं या कोई मूवी, कोई अच्छी सी सीरीज़ या फिर कोई कॉमेडी सीरियल। तो बच्चों के साथ ऐसी ही चीज़ देखते हैं जो बच्चों के साथ देखी जा सके। और ये अभी हम लोग कुछ नेटफ्लिक्स पर मूवी देख रहे थे जिसका नाम है अनलॉक्ड, और काफ़ी अच्छी मूवी थी, देखना ज़रूर। और अभी टाइम हो रहा है दस पैंतीस का। और मूवीज़ ना हमारी कभी भी एक बार में फिनिश नहीं होती है, रेयरली होती है, नहीं तो दो बार तीन बार में देखी जाती है। तो इसी नोट पर आ गए फ्रेंड्स हम आज के व्लॉग के एंड पर। उम्मीद करती हूँ आपको मेरा आज का व्लॉग पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो like, share, comment and subscribe ज़रूर करना। मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो बेल नोटिफिकेशन ऑन करना ताकि आपको मेरे नए vlogs की अपडेट्स मिलती रहे। मैं मिलूंगी आपसे मेरे नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए thanks for watching, take care, bye bye.